दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए और बैल आइकन को दबाकर ओल पर क्लिक कर दिजिए ताकि आपको सेब सोब से जोड़ी हर तरह की वीडियोस की अप्डियोस सबसे पहले मिल सकते हैं बड़ी बोलते गरने और बेटा तो एसा हो धबमिंदर जैसा दोनी बही एक अब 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 चैनला की गाड़ी में घूम रहा है मेरा बेटा अब हैसा लग रहा है कार में घूम के मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है मेरि मदर को जमैने पहली बार गाड़ी मठा था न तो वह देखरATH देख तिम यह क्या है यह क्या है कैसे होता है prisonsा क्य eerste करता है में मेरी मडर को देख रहा था और खुशी हो रही थी तो मैं चाहूंगा एक बार जोरदा तालिया मिश्ट मैई जी के लिए प्लीज मैई जी तेरी निद्वत का सहारा लेकर क्या से क्या हो गया मैं नाम तुमारा लेकर एक बार जोरदार तालिया होनी चाहिए दोस्तो मेरी यल बता रहा हूं विश्वास नहीं हो रहा यह सब कुछ मेरी जिंदगी में हो रहा आज भी मुझे सपनों जैसा ही लगता मैंने जिंदगी में कभी इतना बड़ा सोचा नहीं था अगर मेरी मम्मी आज पास में जब मैं बेक को जब याद करता हूं ना तो रोंग टे खड़े हो जाते है रिजल बता रहा हूं आप लोग सोच रहे होंगे कि यह सम्मजाग चल रहा है म्मजाग नहीं है यह सब कुछ बहुत गराब इस्तिया जूट के आया हूं मैं मेरी मम्मी को जब जब देखता हूं आगों मैं आसु हाजाता है बिल्कुल इस्तिया गराब थी जब ठेला लगाया करता था इंडेगा दो लोग आया करते थे पिलिस वाले गाई लेके आया करते थे और जब मार के जाया करते थे मेरी मम्मी को जाके बताता था मैं मैं बोलता था मम्मी आथ पर पुलिस वाले आए फिर परेसान करके चले गए मेरी मम्मी बोलती थी ठीक है बेटा मत लगा ठेला अपने तो कोई दूसरा काम कर ले वो दूसरा कलर का काम कर रहा तू भी उसी के साथ जा मैंने बोला ठीक मैमी मैं ठेला चोड़ूंगा मैं परेसान हो गया जैसे ही गर से पूरे दिन सोचता था यारा ठेला नहीं लगाना पड़ेगा लेकिन फिर मेरी मम्मी सामान तयार करके रख देती थी और मैं बोलता था मम्मी तू बोल रही है कि ठेला नहीं लगाना तो मेरी माँ एक जिवाद बोलती थी खाएंगे क्या फिर खाएंगे क्या अगर ठेला नहीं लगाना यहां से बात कर रहा हूं यहां से बहुत सारे लोगों को इतना देखने के बाद में मजाक लगता है बहुत सारे लोगों के माबाप यहां बेटे है अगर मेरी माँ एक नो हजार का यहांचे पेकिज खरीदना था सर बड़े बड़े सबने दिखा चुके थे और मेरी मम्मी को जाके बोला मेंने का मम्मी एक बार पेकिज खरीदने से मेरी जिन्दी किस काम में बन सकती है पहले तो पापा ने मना कर दिया बिल्कुल किलियर कटे में मना कर दिया मेरी मम्मी यह बेटे दोनों रख में गिरवे रख के पड़ोज वड़ी आंटी जी से 2% भी आज बिलाके मेरे को इस बिजनस को जोईन कराया और इस बिजनस को जोईन किया और लोगों को बताना चालू किया ये दुनिया ना दुनिया किसी पर रहम नहीं करती है एक गरीब आदमी जब आगे बढ़ता है तब ये दुनिया उसको पीचे कहस दिये बहुत सारे रिष्टदार बहुत सारे दोस्त मना किया बोले ऐसा हो नहीं सकता बोले ये सब पाल तु काम है और जाले तुमारी तुमारी इस्टरी मैं लिखा हुआ कि तुम कभी अमीर बन सकते हो तुम साड़े फटीचर के ओलाद हो और तुम बुरे बुरे इंसान के ओलाद हो तेरा बाप जैसे ही मरेगा तु भी वेसा का वेसा ही मरेगा तुम नास तक कुछ नहीं कर पाए ये बाते जब लोग बोलते थे थे न यहाँ पर लगती थी लापर तो एक मोका था कि यार जीवन में कुछ करे मैं दिल से चाहूंगा उस इंसान के लिए एक बार जोड़धर तालियोनी चाहिए जिसने एक गरीब बच्चे को जोगी ठेला लगाया करता था उस बच्चे को उठा के और धिम्मत दिलाई और बिजवाज दिलाया कि मैं आपके साथ हूँ एक बार अभी तक भी जो तालिया ने बचाहिए उससे कई हजार बुना तालिया उस इंसान के लिए बचाहिए और मैं से थेंग्यू थेंग्यू अगर वो नहीं होता तो आज भी अज़िक कोट के बाद धिलना लगा रहा होता मीटर सुक्देव सिंग्रावत के लिए सुक्देव सिंग्रावत के लिए जोड़दार तालियो ने चाहिए ज़र के लिए उस आदमी ने मेरे को भिश्वाज दिलाया और एक की कमिट्मेंट लिया मैंने बोला सर मैं इस काम को करूँगा मेरा चोटा भाई आज डेड़ साल से मेरे साथ इस बिजनस को कर रहा है गालिया बोलता था मेरे को के कौन सा काम चोहिन कर लिया है तुने गर में मम्मी परेजान हो रही पापा गर बेंकार जगड़ा हो रहा है मेरी चोटी बेनिया बेटी है मैं जब 20-20 रुपे मांग के ले जाता था पीछे चोर-चोर बोलती थी मेरे को कि कौन सी कंपनी में पजा जाड़ा कुछ नहीं होता है और गर के पैसे लगाए जा रहा है यहां से और आठ महीना मेरे को जब इस बिजनेस हुआ था कंपलीट मैंने मेरे ठेले को बंद कर दिया और मेरी मम्मी यहां बेटी है जिस दिन मैंने ठेला बंद किया था ना तीन दिन तक मेरी मम्मी ने खाना निकाया था रोटी निकायी थी और एक महीने तक मेरे से बात नहीं की थी बोले जाड़ा जिससे घर का खर्चा चलता तू इस कंपनी के चक्कर में उसको भी बंद कर दिया तुने मेरे सुक्देव सर बेटे इनको भी पीछे से गाड़या बोला करते थे लेकिन सर ने एक ही बात बोली महेज जी आज तक जिस भी इंसान ने इतियास लिका है एक बात जो उन्होंने मेरे को बोली थी वो बात मेरी यहाँ पर सीदी लगी थी उन्होंने एक ही बात बोली थी महेज जी जिस जिस पे जग अचा है इतियास उसी ने लिका है तेंक यू और मैं तो पागल था मैं तो भूका था, मेरेको तो कुछ चाहिये थी, साले लोग मना करते थे, लगातार इस काम को किया, किसी के केने से रुखा नहीं, बाप कालिया बोलता था, मेरी मा भी गालिया बोलती थी, मेरा भाई भी गालिया बोलता था, हर आदमी को सुनता था, खाना जैसे ही खाता था मेरी माँ पीचे से बोलती थी तोड़े अराम के टुकडे साड़ा गर में एक रूपया नहीं देता है मैंने बोला एक बकताएगा मेरा जरूर छोड़ूंगा न इस बिजनस को लगातार करता गया लगातार करता गया लगातार रुका नहीं आज वही लड़का जो लोग बोलता है ऐसा होता नहीं है जो लोग जो माबाप या बेटे जो पच्चों को रोकते आज उन लोगों के मूँ पे करारा जवाब है जो ठेला लगाने वाड़ा लड़का आज इस बिजनस की ताकत की वाज़े से मेरे खांदाल में तीन पीडी में जिस आदमी ने जो नहीं किया वो मात्र में ने ड़ाई साल में यहां से करके बता दिया अच्चिवमेंट की अगर बात करो थेंग यो लोगों को पेशेंस नहीं है लोग जुड़ते ही पैसा आना चाहिए साला एक साल तक एक रूपया नहीं आया मेरको इस बिजनस से एक साल तक एक रूपया नहीं आया परेशा है लेकिन उसकी नजर में करम करता गया लगातार काम करता गया और एक साल जैसे कम्प्लीट हुआ इसी पैस की थेंग यू बोला यार अभी जिंदगी में रुकना नहीं है पैसा अगर कमाने की बात करूँ तो जो लोग बोलते हैं के पैसा आता नहीं है अरे साल अगर इंसान अपनी पे आ जाए ना तो क्या नियोता सब कुछ हो सकता इसी बिजनस की वज़े से अगर बात करूँ ना पिछले साथ द इनकी इंकम है 19,000 उपे और ब्यावर में लोग बोलते थे भाईया ब्यावर के लोग नहीं करने वाले ना तो इधर मातरा ना इधर मातरा ब्यावर के लोग बहुत खराब होते हैं मैंने बोला साला मे भी अपनी पे आया हूआ हूँ काम तो करके बताँगा और आज इसी ब प्यावर में दंके की चोट पर काम होता है ये सरनो एक साल बात जब पैसा अना चालू वा और वो जो भाई मेरा विरोध करता था जो बोलता था ऐसा होता नहीं है उसको फिर मैंने चेक बताना चालू किया मैंने देख आता है तो भोले यार भाई पैसा तो आता में भी और उसका बड़ा भाई फोर विलर चलाता है यह दागता है यह देज़्गे चलाता मेरा चोटा भाई आज तक लेप्टोप साला डर लगता था जोटे भाई को लेप्टोप दिलाया खरीदा इसने काम करना चालू किया आज अगर मेरे भाई की पिछले साथ दिन की इंकम साथ दिन की इंकम है Р уже belli हो तो को साध कि अगतना थे अगह रोगी असेwhen साथ दिन की इंकम है उननेश हजारू उपए सर ये महिं सरवलने माय जी कर ले निया ऩार कर में तो पंगा हो जाएका था य। य। झाना हम अठार जिए, क्या जिस दिन कार लेके आहता ना मेरा अबाई बोलता भाई मेंड़को विस्वास नहीं हो तु कार लिया या अज लुक आए लोक तो आगता रहा हूं जो मेरी मम्मी बोलती ती ना हराम के टुकडे तोड़ता ए माज़िए मा सूबे उड़ते ही आदा किलो भेंस का दूद मंगाती है बादाम खुदी को उड़ती है और घोलती है और पूरा हिलाती है और जैसे ही विस्तर से उटा ब्रेस करने के बाद जबदस्ती बादाम का दूद पिलाती है तेंगी ये सर नो और रियल वाद बता रहा हूँ ये तो क्या लोग साथ छोड़ जाते है साथ नहीं देते हैं लोग वरना साला इतना अंदर खून गरम है एक के कादमी को आगे तक लेके जाना है और अपनी बात खतम करने से पहले एक कमिटमेंट लेके अपनी बात खतम करना चाहूँगा मेरे पास में इस बिजनेस की वज़े से मात्र सवा दो साल के अंदर कार आईये सर को इस्टेस से दावा करता हूँ और चैलेंज करता हूँ जितने भी लोग मेरे साथ में आग बिजनेस कर रहे मेरे साथ में जो लोग काम कर रहे साड़ा अपनी मईया का दूद नी पिया कर डिड़ेर साल में लोग को कारों तक नहीं पहुचाया तो कारों तक पहुचाया थेंग्यू इसी तरीके का एक प्रोग्राम आज मेर में देखने गया था एक आदमी यहां खड़ाता और बोल रहता इतनी सांदर अपचुनूटी है अगर कोई एक आदमी आज इस बिजनेस में एक पेकिज खरीद के आठ नोजार का और अगर जूडता है और अगर उसकी मैया ने अगर दूद पाया है तो साला ढाई तीन साल किसी की कहने पगर छोडता नहीं है लगातार अगर मैं एनद करता है तो वो खांदान का इतियास लिख सकता है साला उस समय मैं पीछे बेटा था पूरी मुट्टी को कसके पगड़ लियो था मैंने बोला साला मैंने पीए मैंया का दूद पिया नहीं साला का डाई साल तक इस बिजनस को छोड़ूँगा नहीं और कार तो लाके बताउंगा सवा दो साल में कार लाके बताया और आप सारे लोगों को एक आवान कर रहा हूं अगर है किसी के जिगर के अंदर जिगरा और उस जिगरे के अंदर कलेजा और उस कलेजे में दम अगर पिया महिया का दूद तो डाई साल किसी के केने से इस बिजनस को छोड़ना मत अगर तेरे घर के अंदर कार ना जाए तो सलाम मैस कुमार सामरे अपने बाब की उलाद नहीं आएगी तरह बाब बस आदमी पागल होना चाहिए इमांदार होना चाहिए कारेक्टर सही होना चाहिए उसका मेंति आदमी होना चाहिए फर्ची आदमीनी होना चाहिए फरजी लोगों का बिजनस नहीं है ये बिजनस पागल और दिलतार लोगों का फरजी लोग तो ओटोमेटिक बाहर हो जाते है इदर से सच है कि नहीं दोस्तों आज इस बिजनस की वज़े से खेले पे 200 रुप्या कमाने के लिए इतनी मेहनत करते थे लेकिन इस बिजनस की वज़े से अगर बात करूँ तो ऐसा कोई महीना नहीं जाता जिस महीना मेरे को 70 से 75 जार भी प्या महीने का नहीं आता हो और लाश्ट कमिटमेंट करके अपनी बात खतम कर रहा हूँ मेरी मम्मी भी यहां बेठी हुई है अगर साला दो अक्टूबर दो हजार अठारा आज से अगले दो साल के अंदर मेरे खांदान का पहला लड़का हूँगा मैं अपनी मैया का दूद नी पिया दो हजार अठारा में 40 लाग का घर नी बनाया तो मैं बनाँगा 40 लाग का घर तेंक्यू ये बात दावे के साथ इसलिए बोल रहा हूँ क्यों क्योंकि दोनों भाई एडी का जोर लगा के काम कर रहे साला सुबे दूद पी के घर से निकलते रात की बारा बज़े जाके घर पे खाना खाते पूरा पूरा भूके रह रह के काम करते दुमे दार काम करते है जितने ज़्यादा लोग को बताना हो उतने ज़्यादा लोग को बताते है मेरे भाई को एक ही बात बोली है मैंने बोला साला 2018 तक जब तक हम दोनों भाईयों को मरना नहीं है जब तक इनको 40 लाग के घर तक नहीं पोचा दे, अपने मरने के बाद परिवार सुके हो जाना चाहिए, बस यही आशा लेके इस बिजनस को कर रहा हूँ, और यहां तक पोचा, यह मेंटर लोग बेठे हुए, जिन्होंने मुझे यहां तक पोचाया है, मैं सच बाद बता र पर लोग का साथ चाहिए, क्यों? कोई अगर साथ अगर रहा, तो ब्यावर के अंदर ऐसा कोई चोड़ाया, ऐसा कोई गली नहीं बचेगी, जहां पर लोग जिंदिक्या नहीं बनाएगा, ऐसा चाहिए कि नहीं? तो दोस्तों, मैं जादा समय नहीं लेते हुए, सर को स्ट करेंट आरा भी तक, आ रहा है कि नहीं आरा? कून खोल रहा है कि नहीं खोल रहा है? बूतक आरा है यार, पुरा खून उबाल मार रहा है, सही कि नहीं है? ये